Hello everyone, EFE ACADEMY Jaipur में आप सभी का स्वागत है पीटीआई स्पेशल हमारे इस बैच में। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि इस खास टॉपिक के बारे में, यानी कि इंडिया में इंपॉर्टेंट स्टेडियम कौन-कौन से हैं और उन स्टेडियम्स के अंदर क्या-क्या खास बात है, सबसे बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है, उनके अंदर क्या-क्या स्पेशलिटी है, इन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे किसमें, इस वीडियो में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं। देखिए इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है अपना इंपॉर्टेंट स्टेडियम इन इंडिया, यानी कि भारत में महत्वपूर्ण स्टेडियम। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेडियम है जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे वो क्या है आपका ईडन गार्डन। कौन सा है आपका ईडन गार्डन। सबसे पहली बात की है ईडन गार्डन जो है वो है कहाँ पे, तो देखिए ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम आपका कहाँ पे है, कोलकाता में है। कहाँ पे है, कोलकाता में है। कब बना था, अठारह में बना था, यानी कि 1864 में बना था क्या आपका ईडन गार्डन, और ये कहाँ पे है आपका कोलकाता में है। ठीक है, उसके बाद इसके अंदर और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज है ये तो आपको पता होना चाहिए, आप क्रिकेट वगैरह देखते हो कि ईडन गार्डन कहाँ पे है, और ये क्या है, सबसे पुराना स्टेडियम है किसका, क्रिकेट का। ठीक है, उसके बाद में बात करते हैं क्या है, ओल्डेस्ट स्टेडियम ऑफ क्रिकेट, सबसे पुराना स्टेडियम है। जायज की बात है, अठारह में बना था, तो आप देख सकते हो कितना पुराना स्टेडियम है ये। और क्या खास बात है इसके अंदर, ईडन गार्डन के अंदर, ईडन गार्डन को जो है भारतीय क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है, यानी कि known as Mecca of India, Mecca of Indian cricket. जो आपका ईडन, ईडन गार्डन स्टेडियम है उसको क्या कहा जाता है, उसको क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है, इंडियन क्रिकेट यानी कि भारतीय क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है। तो ये देखो भारतीय क्रिकेट के मक्का के रूप में भी जाना जाता है। तो कौन सा स्टेडियम जाना जाता है भारतीय क्रिकेट के मक्का के रूप में, आपका ईडन गार्डन जाना जाता है। क्या जाना जाता है, ईडन गार्डन। ठीक है, अब इसको है ना एक नाम से और बुलाया जाता है, ठीक है, यानी कि इसको लॉर्ड्स ऑफ एशिया भी कहा जाता है। जैसे लॉर्ड्स है ना, लॉर्ड्स स्टेडियम कहाँ पे आपका, इंग्लैंड में है। ऐसे ही क्या है, लॉर्ड्स की, लॉर्ड एशिया का लॉर्ड्स कौन से स्टेडियम को कहा जाता है आपका, ईडन गार्डन को। ईडन गार्डन को और क्या कहा जाता है, लॉर्ड्स ऑफ एशिया, यानी कि एशिया का लॉर्ड के रूप में इसको क्या है, माना जाता है। तो ठीक है, ईडन गार्डन के अंदर सबसे पहले क्या बताया मैंने आपको, ध्यान रखने वाला कि कहाँ पे है ईडन गार्डन आपका, कोलकाता में है। क्या है, सबसे पुराना स्टेडियम है। क्या है, सबसे पुराना स्टेडियम है। और क्या खास बात है, इसको इंडियन क्रिकेट, इंडियन क्रिकेट का यानी कि भारतीय क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है। तो ये कुछ खास बातें थी किसके बारे में, आपके ईडन गार्डन के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे स्टेडियम, तो आपको पता होना चाहिए एज ए स्पोर्ट्समैन कौन सा स्टेडियम कहां पे है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करी हमने किसकी, ईडन गार्डन की। आगे बात करते हैं, दूसरा जो स्टेडियम है वो है अपना ग्रीन पार्क स्टेडियम। अब ये ग्रीन पार्क स्टेडियम पहली बात तो है कहां पे, क्या नाम है इसका, ग्रीन पार्क स्टेडियम। ये ग्रीन पार्क स्टेडियम कहां पे है अपना, ये ग्रीन पार्क स्टेडियम है अपना किसमें, कानपुर में। कानपुर यानी कि आपके उत्तर प्रदेश में, यूपी में क्या है ये स्थित है, यानी कि ग्रीन पार्क स्टेडियम, ये कहां पे है आपका? कानपुर में है। कब बना आपका? 1945 में बना, यानी कि 1945 में बना आपका क्या? ग्रीन पार्क स्टेडियम। अब इसका green park stadium, green park कैसे नाम पड़ा, कि इसको ग्रीन पार्क से क्यों नाम दिया गया, ऐसा क्या था यहाँ पे कि इसको ग्रीन पार्क कह दिया गया? देखो ग्रीन पार्क क्या था, एक मैडम थी, सीधी सी बात है, इस टाइम के ऊपर क्या चल रहा था, अपने अंग्रेज वगैरह थे, तो उनमें क्या था, एक मैडम थी जिनका नाम था मैडम ग्रीन। क्या नाम था? Madam green. वो मैडम ग्रीन जो है वहां पे क्या आती थी, घुड़सवारी सीखने आती थी या घुड़सवारी करने आती थी वहां पे। तो उन्हीं के नाम पे ऊपर, मैडम ग्रीन के नाम के ऊपर क्या पड़ा, इसका ग्रीन पार्क स्टेडियम नाम पड़ा। क्या था कि एक मैडम थी वहां पे, अंग्रेजों का टाइम था उस टाइम पे, उन मैडम का नाम था मैडम ग्रीन। तो मैडम ग्रीन जो थी वो वहां पे क्या आती थी, घुड़सवारी यानी कि हॉर्स राइडिंग करने आती थी, और उन्हीं के नाम के ऊपर क्या पड़ा, इसका नाम ग्रीन पार्क स्टेडियम पड़ा। कहां पे है ये? कानपुर में है आपका। कहां पे है? कानपुर में है। अब ये जो आपका ग्रीन पार्क स्टेडियम है ना, इसको क्या, इसको बिलियर्ड्स टेबल के नाम से भी जाना जाता है। ग्रीन पार्क स्टेडियम को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? बिलियर्ड्स टेबल के नाम से भी जाना जाता है। ये जो आपका कानपुर में स्टेडियम है ना, इसको क्या कहा जाता है? बिलियर्ड्स बिलियर्ड्स टेबल भी कहा जाता है। ये देखो बिलियर्ड्स टेबल के नाम से भी जाना जाता है। और किस नाम से जाना जाता है आपका ये ग्रीन पार्क स्टेडियम जो कानपुर में है, ये ये क्या है? वूलमर, वूलमर टर्फ के नाम से भी जाना जाता है, या वूलमर के मैदान के नाम से भी जाना जाता है। अब ये वूलमर के नाम, वूलमर के नाम से क्यों ना जाना जाता है? देखो इनका पूरा नाम था बॉब वूलमर। बॉब वूलमर जो थे वो क्या थे? कोच थे, और उनकी डेथ के बाद क्या किया गया इस स्टेडियम को, इसीलिए क्या कहा जाता है, बॉब वूलमर जो थे वो क्रिकेट के कोच थे, उन्हीं के नाम के ऊपर इसको क्या कह दिया जाता है, वूलमर का मैदान भी कहा, कह दिया जाता है, या वूलमर्स टर्फ के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये कुछ खास बातें थी किसकी, आपने ग्रीन पार्क स्टेडियम की। ठीक है, क्या थी, क्या क्या खास बातें थी? एक तो बना था कब ये, 1945 में बना था। कहां पे है ग्रीन पार्क स्टेडियम? कानपुर में है। किसके नाम पे पड़ा था? एक मैडम ग्रीन थी, वो वहां पे घुड़सवारी करने आती थी, उनके नाम के ऊपर क्या पड़ा, इस स्टेडियम का नाम पड़ा। ठीक है, और किस नाम से जाना जाता है आपका ये green park stadium? Green park stadium आपका बिलियर्ड्स टेबल के नाम से जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है कि बिलियर्ड्स टेबल के नाम से कौन सा स्टेडियम जाना जाता है। और दूसरा क्या नाम है इसका, और एक नाम है वो क्या है, इसको वूलमर का, वूलमर टर्फ या वूलमर के मैदान के रूप में भी इसे क्या है, जाना जाता है। तो ये कुछ खास बातें थी किसके बारे में, आपके ग्रीन पार्क स्टेडियम के बारे में। आगे बात करते हैं, अगला स्टेडियम देखते हैं इंपॉर्टेंट। अगला है आपका बाराबत्ती स्टेडियम। ये बाराबत्ती स्टेडियम कहां पे है आपका? बाराबत्ती स्टेडियम है आपका कटक में। कहां पे है आपका? कटक में। कब बना था? 1958 में। ये देखो यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हो, ये है बाराबत्ती स्टेडियम क्रिकेट का, ये बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है। और ये कहां पे है आपका? कटक में है। कहां पे है? कटक में। ठीक है, अगले स्टेडियम की बात करते हैं तो बाराबत्ती भी ध्यान रखना, कहां पे है आपका बाराबत्ती? कटक में है। कहां पे है? कटक में है।
आगे है सबसे जरूरी और अभी करंट में जो चीज चल रही है या इस साल का सबसे जो कहते हैं ना करंट में जो चल रहा है वो है आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ये कहां पे है? पहली बात तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम, नरेंद्र मोदी स्टेडियम है आपका अहमदाबाद गुजरात में। कहां है आपका? अहमदाबाद गुजरात में। अगला जो स्टेडियम अपन बात कर रहे हैं उसका नाम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहां पे है? अहमदाबाद में है। कहां पे है? अहमदाबाद गुजरात में है। देखो ये जो आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम है ना, इसका पहले नाम था सरदार पटेल स्टेडियम। क्या नाम था इसका पहले? सरदार पटेल स्टेडियम। ये जो मोदी स्टेडियम है इसको पहले किस नाम से जाना जाता था? पहले इसे सरदार पटेल स्टेडियम के नाम से जाना जाता था। लेकिन अभी 2021 में, अभी 2021 में फरवरी के आसपास, फरवरी में 2021 में क्या किया, 2021 में इसका नाम बदल दिया गया है। इसका नाम बदल के सरदार पटेल था पहले, सरदार पटेल से बदल के क्या कर दिया गया है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ठीक है। और किस, और किस नाम से जाना जाता है इसको? मोटेरा स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। आपका ये जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है या सरदार पटेल स्टेडियम है, जो कि इसका पुराना नाम था, उसको किस नाम से जाना जाता है? मोटेरा स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है इसको, ठीक है। उसके बाद क्या है कि ये विश्व का इस टाइम पे दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। तो अगर ये पूछ ले कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है, तो वो कौन सा हो गया है अब? अब 2021 में कौन सा हो गया है आपका? नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो गया, नरेंद्र मोदी स्टेडियम या फिर आपका मोटेरा स्टेडियम। ये क्या है? इस टाइम पे विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। सबसे ज्यादा कैपेसिटी कौन से स्टेडियम की है अभी इस टाइम पे फिलहाल पूरे वर्ल्ड में या पूरी दुनिया में, वो है आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम या फिर आपका मोटेरा स्टेडियम, ठीक है। अभी क्या किया था 2021 में फरवरी के आसपास ही इसे क्या किया गया है, दोबारा रीओपन किया गया है, दोबारा रीबिल्ड करके, और उसका नाम भी पहले सरदार पटेल था, लेकिन अभी बदल के क्या कर दिया गया है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है, या फिर इसको मोटेरा के नाम से भी जाना जाता है, मोटेरा स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। और क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है ये, ठीक है। इसके बाद में क्या है, इसने जो है ना इस स्टेडियम में एक खास बात और हुई थी कि जो पहला टेस्ट मैच था पिंक बॉल से, अभी आपने देखा होगा रिसेंटली अगर आप क्रिकेट देखते हो तो पिंक बॉल से, पिंक बॉल से टेस्ट मैचेस शुरू हुए, तो वो पहला मैच कहां पे हुआ था पिंक बॉल से, वो यहीं पे हुआ था, आपके मोटेरा या फिर नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुआ था। ये देखो पिंक बॉल टेस्ट मैच की मेजबानी की थी इसने, पहली बार, पहली बार जो पिंक बॉल टेस्ट मैच हुआ था वो कहां पे हुआ था, यहीं पे हुआ था। कहां पे हुआ था, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही हुआ था, यानी कि आपका मोटेरा स्टेडियम में ही हुआ था। अगले स्टेडियम की बात करते हैं, यह बहुत जरूरी है करंट के हिसाब से भी। यह स्टेडियम आपसे पूछा जाता है कि पूछा जा सकता है कि इस टाइम पे विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है, पहले उसका क्या नाम था और किस नाम से जाना जाता है, ये सारी चीजें ध्यान में रखनी है। आगे बात करते हैं, आगे है अपना विवेकानंद युवा भारती किरगानी, किरगान, किरगानी, ठीक है, विवेकानंद युवा भारती किरगानी स्टेडियम, ये कहाँ पे है आपका? ये विवेकानंद युवा भारती जो स्टेडियम है वो कहाँ पे है आपका? कोलकाता में है। कहाँ पे है आपका? कोलकाता में। ये आप वहां पे इसकी फोटो देख सकते हो आप, ये कहाँ पे आपका? कोलकाता में है, ठीक है। इसको दूसरे किस नाम से जाना जाता है? इसको सॉल्ट लेक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि सॉल्ट लेक के पास में है ये, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? सॉल्ट लेक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये भी पूछ सकते हैं आपसे, सॉल्ट लेक स्टेडियम के नाम से कौन सा स्टेडियम को जाना जाता है? तो इसका जो विवेकानंद युवा भारती स्टेडियम है आपका, उसको किस नाम से और जाना जाता है? सॉल्ट लेक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। कहाँ पे है ये? कोलकाता में है। ईडन गार्डन भी कहाँ था आपका? कोलकाता में था, ठीक है। आगे बात करें अगले स्टेडियम के ऊपर। अगला स्टेडियम है आपका जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, ये जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है। कहाँ पे आपका? दिल्ली में, ठीक है। इसके अंदर और खास बात क्या है यहाँ पे देखो, ये जो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है दिल्ली में, इसी के अंदर क्या है आपके साई के हेडक्वार्टर है, यानी कि SPORTS अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर कहाँ पे है आपके? यहीं पे है, जवाहरलाल, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में ही है। कहाँ है ये? दिल्ली में है। देखो यहीं पे लिखा हुआ है headquarter of sports authority of India, यानी कि जो आपका SPORTS अथॉरिटी ऑफ इंडिया है यानी कि साई, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसके हेडक्वार्टर आपके यहीं पे है, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में ही है, ठीक है। और ये कहाँ पे आपका जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम? दिल्ली में है। ये देख सकते हो आप, एथलेटिक्स और फुटबॉल के लिए ये बहुत पॉपुलर है, फुटबॉल वगैरह के मैचेस यहाँ पे होते हैं। साइड में इसके आप एथलेटिक ट्रैक देख सकते हो, तो एथलेटिक और फुटबॉल के लिए बहुत फेमस है ये स्टेडियम, ठीक है। कहाँ पे है? दिल्ली में है। और आपका जो SPORTS अथॉरिटी ऑफ इंडिया है उसका हेडक्वार्टर भी कहाँ है? यहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। आपसे सीधा ये भी पूछा जा सकता है कि जो SPORTS अथॉरिटी ऑफ इंडिया है यानी कि आपका जो साई है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो कहाँ पे है? पहली बात तो वो दिल्ली में है। दिल्ली में किस में है? दिल्ली में आपका जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में इसका हेडक्वार्टर है, यानी कि इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है, आपके साई का, यानी कि SPORTS अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। आगे बात करें, चलो अगला स्टेडियम है अपने पास में Rajiv Gandhi international क्रिकेट स्टेडियम। ये Rajiv Gandhi international क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है आपका? राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है आपका हैदराबाद में। कहाँ है आपका? हैदराबाद में, ठीक है। आगे बात करते हैं, उसके बाद में है आपका फिरोज शाह कोटला। ये तो सीधी सी बात है, आपको पता होगा, जब वीरेंद्र सहवाग खेलते थे तो कहते थे ना फिरोज शाह कोटला से सीधा, ठीक है। तो कहाँ है ये आपका फिरोज शाह कोटला है आपका कहाँ पे? दिल्ली में है। कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है। लेकिन इसके अंदर ये जो स्टेडियम है ना अभी जो दिल्ली में है, पहले इसको फिरोजा, फिरोज शाह कोटला के नाम से जाना जाता था, लेकिन अभी 2019 में 2019 में इसका नाम क्या कर दिया गया था? बदल दिया गया था। अब इसका नाम क्या है? अरुण जेटली स्टेडियम है। क्या है? अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाता है अब ये। जो आपके डीडीसीए के डीडीसीए के प्रेसिडेंट थे अरुण जेटली, उनके नाम के ऊपर इनका क्या हो गया? फिरोजा कोटला का नाम हो गया है अब। तो फिरोजा कोटला का नाम बदल के अभी क्या कर दिया गया है? अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। क्या है? अरुण जेटली के नाम से कर दिया गया है। ये देखो, पूर्व वित्त मंत्री, डीडीसीए के पूर्व अध्यक्ष अरुण जेटली की याद में स्टेडियम का नाम बदल दिया गया है। तो जो फिरोजा कोटला था आपका, अभी वो किस नाम से जाना जाता है? अरुण जेटली स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना, ये पूछा जा सकता है कि आपका फिरोजा कोटला मैदान का नाम बदल के अब क्या कर दिया गया है, तो क्या कर दिया गया है उसका नाम बदल के अब अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। ठीक है, कहां पे है ये? दिल्ली में है। ठीक, आगे बात करते हैं। अगला है अपना क्या? विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम। क्या है? विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम। अब ये विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम कहां पे है? ये आपका नागपुर में है। कहां पे है आपका? नागपुर में है। ये जो आपका विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम है ये कहां पे है आपका? नागपुर में है। ठीक है, और किस नाम से जाना जाता है इसको? इसको जाना जाता है न्यू वीसीए स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? न्यू वीसीए स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। किसको? विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम को। कहां पे है ये विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम आपका? नागपुर में है। और किस नाम से जाना जाता है आपका इसको? वीसीए स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। वीसीए स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। ये देखो, न्यू वीसीए स्टेडियम के रूप में भी जाना जाता है। तो ठीक है, इसका दूसरा नाम क्या है? न्यू वीसीए स्टूडेंट। कहां पे है आपका ये? नागपुर में है। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला स्टेडियम है अपना बौद्ध अंतरराष्ट्रीय सर्किट। ये बौद्ध या बुद्ध अंतरराष्ट्रीय सर्किट कहां पे है आपका? क्या होता है यहाँ पे? ये बुद्ध अंतरराष्ट्रीय जो सर्किट है आपका वो कहां पे है आपका? नोएडा में है। नोएडा कहाँ है आपका? उत्तर प्रदेश, यानी कि आपके यूपी में। यूपी में है आपका ये बौद्ध अंतरराष्ट्रीय सर्किट। यहाँ पे क्या होता है, कहाँ पे है? पहली बात तो ये नोएडा में है। तो ये बौद्ध अंतरराष्ट्रीय सर्किट है, इसमें ये देखो आपको सर्किट सा दिख रहा होगा। इसमें क्या होता है आपका? फॉर्मूला वन रेस रेसेस वगैरह होती हैं। क्या होती हैं? फॉर्मूला वन रेसेस वगैरह। फॉर्मूला वन रेसेस यानी कि आपकी जो कार वगैरह की रेसिंग होती है ना, कार की रेसिंग, बाइक रेसिंग, ये सारी चीजें कहाँ होती हैं आपकी? यहीं पे होती हैं। कहाँ पे होती हैं? बौद्ध अंतर्राष्ट्रीय सर्किट में होती है। यानी कि आपने टीवी वगैरह में देखा होगा कभी वो गाड़ियों की रेसिंग दिखाते होते हैं, तो वो गाड़ियों की रेसिंग वगैरह होती है यहाँ पे, फॉर्मूला वन रेस बोलते हैं उसको। वो कहाँ पे होती है आपकी? बौद्ध अंतर्राष्ट्रीय सर्किट में होती है। और ये बौद्ध अंतर्राष्ट्रीय सर्किट कहाँ पे है आपका? नोएडा में है। कहाँ पे है आपका ये? नोएडा में है। नोएडा यानी कि उत्तर प्रदेश में है।
अगला स्टेडियम है आपका green field international stadium. Green field international stadium, ये ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पे है आपका? तिरुवनंतपुरम में है। कहाँ पे है आपका? तिरुवनंतपुरम में। ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पे है आपका? तिरुवनंतपुरम में है। कहाँ पे है आपका? तिरुवनंतपुरम, यानी कि आपका, और उसको किस नाम से जाना जाता है? इसको आपका त्रिवेंद्रम के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? त्रिवेंद्रम स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। ये देखो, इसको त्रिवेंद्रम स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। पहली बात तो आपका ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम है। ग्रीन पार्क के साथ कंफ्यूज मत हो जाना। ग्रीन पार्क कहाँ पे है आपका? ग्रीन पार्क आपका कानपुर में है, जिसको बिलियर्ड्स टेबल भी कहा जाता है। और ये क्या है आपका? ग्रीन फील्ड है, पार्क नहीं है। यहाँ पे देखना, कहीं कंफ्यूज हो जाओ कानपुर वाले के साथ और कानपुर वाला लगा, कानपुर लगा के आ जाओ, इसका आंसर कानपुर नहीं आएगा इसका। ये क्या है? ग्रीन फील्ड है, वो ग्रीन पार्क है, ठीक है। तो ये ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पे है आपका? ये आपका तिरुवनंतपुरम में है। कहाँ पे है आपका? तिरुवनंतपुरम में है। और किस नाम से जाना जाता है इसको? त्रिवेंद्रम के नाम से भी। किसका? त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये हो गया अपना ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम। आगे बात करते हैं, आगे जो अपना स्टेडियम है वो है आपका डीवाई पाटिल स्टेडियम। क्या है आपका? डीवाई पाटिल स्टेडियम। इसका तो पता होगा, बहुत ही कॉमन है। कहाँ पे है आपका ये? मुंबई में है। डीवाई पाटिल स्टेडियम कहाँ है आपका? मुंबई में है, ठीक है। उसके बाद में है अपने पास में कलिंगा स्टेडियम। कलिंगा स्टेडियम, कलिंग स्टेडियम या फिर कलिंगा स्टेडियम, ये कहाँ पे है आपका? भुवनेश्वर में है। कहाँ पे है आपका? भुवनेश्वर ओडिशा में है। कहाँ पे है आपका कलिंगा स्टेडियम या कलिंग स्टेडियम? भुवनेश्वर ओडिशा में है। इसके अंदर एक खास बात और है भुवनेश्वर से रिलेटेड, भुवनेश्वर को अब खेलों की राजधानी कहा जाता है, ठीक है। SPORTS कैपिटल ऑफ इंडिया कौन सी सिटी को कहा जाता है आपका? भुवनेश्वर को कहा जाता है, यानी कि खेलों की राजधानी, ठीक है। ये देखो, भुवनेश्वर को भारत की खेल राजधानी के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। तो Bhubaneswar is also known as sports capital of India. ये क्वेश्चन ध्यान में रखना, पूछा जा सकता है कि SPORTS कैपिटल यानी कि खेल राजधानी के नाम से कौन सी सिटी को या कौन से शहर को जाना जाता है, तो किसको जाना जाता है आपका? भुवनेश्वर को जाना जाता है। खेल राजधानी के रूप में कौन सी को जाना जाता है? भुवनेश्वर को। कहाँ पे है ये? ओडिशा में है, ठीक है। अभी ओडिशा बहुत फेमस हुआ था पिछले अभी ओलंपिक हुए तब हॉकी की वजह से, कि इंडिया की जितनी भी हॉकी थी उसको स्पॉन्सर किसने किया था? आपका ओडिशा ने ही किया था, ठीक है। उस चीज की वजह से भी काफी न्यूज में रहा था उड़ीसा आपका। और ये जो आपका भुवनेश्वर है ना, इसी को क्या खेल राजधानी के रूप में जाना जाता है।
खेल राजधानी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। ये चीज भूल मत जाना, ध्यान से पढ़ के जाना कि आपकी जो SPORTS सिटी या फिर SPORTS कैपिटल सिटी कौन सी सिटी को कहा जाता है, किसको कहा जाता है, भुवनेश्वर को। और यहाँ पे कौन सा स्टेडियम है आपका फेमस, कलिंगा स्टेडियम या कलिंग स्टेडियम है। यहाँ पे कौन सा स्टेडियम है, कलिंग स्टेडियम है, ठीक है। और डी वाई पाटिल स्टेडियम कहाँ पे है आपका, मुंबई में है, ठीक है। आगे बात करते हैं, उसके बाद में है अपने पास में Shaheed Veer Narayan Singh international क्रिकेट स्टेडियम। Shaheed Veer Narayan Singh अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, ये कहाँ पे है आपका, रायपुर में है। कहाँ पे है आपका, रायपुर में है, ठीक है। ये रहा, देख सकते हो आप क्रिकेट स्टेडियम की फोटो यहाँ पे। तो क्या है, ये क्रिकेट स्टेडियम है, Shaheed Veer, Veer Narayan Singh international क्रिकेट स्टेडियम, ये कहाँ पे है आपका, रायपुर में है। उसके बाद में है आपका चिन्ना स्वामी, ये तो बहुत चेन्नई सुपर किंग के जो फैन है ना, क्या है, एम एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम। तो ठीक है, ये एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम कहाँ पे है आपका, बेंगलोर में, यानी कि royal challenger Bangalore, sorry Chennai super king बोल गया मैं, कोई नहीं। ये कहाँ पे है, बेंगलोर में है आपका, यानी कि जो बेंगलोर है आरसीबी, उसका होम ग्राउंड कह सकते हो आप, आईपीएल तो सभी देखते होगे। एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम कहाँ पे है आपका, ये बेंगलोर में है। कहाँ पे है आपका, ये बेंगलोर में, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे है अपना Birsa Munda athletic stadium. Birsa Munda athletics stadium, ये बिरसा मुंडा एथलेटिक्स स्टेडियम कहाँ पे है आपका, रांची में है। कहाँ पे है आपका, रांची में, ठीक है। Birsa Munda athletics stadium, Birsa Munda athletic stadium कहाँ पे है आपका, रांची में है, ठीक है। उसके बाद में आता है अपने पास में वानखेड़े स्टेडियम, ये तो सभी को पता होगा वानखेड़े स्टेडियम। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पे है आपका, मुंबई में है, ध्यान रखना। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पे है आपका, मुंबई में है, बहुत पॉपुलर स्टेडियम है ये। कौन सा आपका, वानखेड़े स्टेडियम। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पे है आपका, मुंबई में है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे है आपने पास में Indira Gandhi athletic stadium. Indira Gandhi athletic stadium ये कहाँ पे है आपका, गुवाहाटी में है। कहाँ पे है आपका, गुवाहाटी में, ठीक है। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पे है, इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम कहाँ पे है आपका, गुवाहाटी में। इसको इस नाम से भी जाना जाता है, किसके नाम से, सरू सरूज सही, सरू सही के नाम से भी जाना जाता है, सुरूज जई के नाम से, सॉरी सरू जई के नाम से भी जाना जाता है किसको, इसको आपका गुवाहाटी में जो स्टेडियम है यानी कि इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे है अपने पास में केडी सिंह बाबू स्टेडियम।
ठीक है, केडी सिंह बाबू स्टेडियम उत्तर प्रदेश वालों को अच्छे से पता होगा, बहुत ही पॉपुलर है वहां पे, ये हजरतगंज की साइड में पड़ता है ये स्टेडियम। ठीक है, क्या है, कहाँ पे है ये? लखनऊ में है। केडी सिंह बाबू स्टेडियम ये कहाँ पे है आपका? लखनऊ में है। ठीक है, कहाँ पे है आपका? लखनऊ में। ठीक है, उसके बाद में है आपका सवाई मानसिंह स्टेडियम, ये तो आप सभी को पता होगा सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ पे है आपका? जयपुर में है। कहाँ पे है आपका? जयपुर में। ठीक है, तो इन चीजों का ध्यान रखना कि केडी बाबू सिंह स्टेडियम कहाँ पे है आपका? केडी बाबू सिंह स्टेडियम है आपका लखनऊ में, और ये सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ है आपका? जयपुर में। तो ये तो आप भूलोगे नहीं, सवाई मानसिंह का, केडी सिंह का ध्यान रखना। केडी सिंह बाबू स्टेडियम कहाँ है आपका? लखनऊ में है। अगला स्टेडियम आता है अपने पास में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम, ये कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है। Major Dhyanchand stadium, major Dhyanchand stadium कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है। और किस चीज का स्टेडियम है? सीधी सी बात है, मेजर ध्यानचंद जो थे वो किससे रिलेटेड थे? हॉकी से रिलेटेड थे। तो किसका ग्राउंड है ये? हॉकी का ग्राउंड है। किसका ग्राउंड है? हॉकी का ग्राउंड। मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम ये कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है, और हॉकी का ये ग्राउंड है। उसके बाद में है अपने पास में कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम। क्या है? Captain Roop Singh stadium. Captain Roop Singh stadium कहाँ पे है आपका? ग्वालियर में है। कहाँ पे है आपका? ग्वालियर, यानी कि एमपी मध्य प्रदेश में है ये। ठीक है, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ है आपका? ग्वालियर, यानी कि मध्य प्रदेश में है। और आपका मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम कहाँ पे है आपका? दिल्ली में है। ठीक है, तो ये कुछ स्टेडियम्स थे जिनके ऊपर हमने बात करी इस वीडियो में। ऐसे ही करते रहेंगे, जो बीच बीच में छोटे मोटे टॉपिक्स हैं उनको ऐसे ही हम क्या करते रहेंगे, खत्म करते रहेंगे। तब तक के लिए अगले वीडियो में आएंगे, तब किसी नए टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.